Hello guys, welcome to my channel. तो देखिए मैं येलो कलर में बना रही हूँ और ये ओसवाल का ऊन है। क्रोशिया हुक नंबर दस यूज़ कर रही हूँ। तो गाइज़ इसका नंबर दस है। तो गाइज़ पहले हम नेक से बनाएँगे। हम पहले ऊपर चोली से स्टार्ट करेंगे। तो मैं 112 चैन डाल रही हूँ। आप किसी भी साइज़ की बना सकते हैं, इसी तरीके से बनाना होगा। तो देखिए इस तरीके से हम चैन बनाएँगे पहले और 112 चैन बना लेंगे। तो काउंट करते जाएँगे और चैन हम बनाते जाएँगे। देखिए इस तरीके से। तो चलिए मैं 112 चैन बना लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइज मैंने 112 चैन बना लिया है और एक चैन एक्स्ट्रा बना लिया है मैंने। आप भी बना लीजिएगा। कभी हम बनाते वक्त जो पैटर्न बनाते हैं तो एक दो चैन कम पड़े तो उसमें हम एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए जो हमारी सीधी साइड आ रही है, ये चोटी बनकर आ रही है, तो इसको इस तरीके से हम ले लेंगे। और देखिए लास्ट वाले चैन में हम डालेंगे। देखिए लास्ट वाले, देखिए इधर से बिल्कुल फर्स्ट वाला चैन है ये, तो इसमें हम डालेंगे और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरीके से निकालेंगे, सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद से देखिए एक दो तीन, तीन चैन बनाएँगे और जिस चैन में हमने सिंगल क्रोशिया बनाई हुई है उसी चैन में डालेंगे। और देखिए हमारे पास तीन धागे हैं तो इस तरीके से हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। तीन बार में धागे को निकालेंगे, फिर देखिए इसी चैन में डालेंगे और देखिए तीन बार में हम धागे को निकालेंगे। एक दो तीन, देखिए हमारी तीन डबल क्रोशिया बन गई है। उसके बाद बीच में हम वन चैन लेंगे और फिर इसी चैन में डालेंगे। तो देखिए मैं कोई धागा नहीं लपेट रही हूँ, जैसे हम डबल क्रोशिया बनाते हैं उसी तरीके से ले रहे हैं, लेकिन इसको हम तीन बार में निकालेंगे। देखिए इस तरीके से एक दो तीन, फिर इसी चैन में डालेंगे। देखिए एक दो तीन, तो छः डबल क्रोशिया बनाना है।
देखिए हमारी छः डबल क्रोशिया बन गई है। तीन इधर, तीन बनाने के बाद बीच में हमने वन चैन ले लिया और तीन डबल क्रोशिया बना लिया, तो छः हमारी बनकर आ गई है। उसके बाद यहाँ पे देखिए वन चैन बनाएंगे और वन चैन बनाने के बाद देखिए एक दो तीन, तीन चैन हम स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे एक दो तीन। फोर्थ वाले चैन में डालकर हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरीके से, जिस तरीके से हमने ये बनाया उसी तरीके से हम रिपीट करेंगे। देखिए दो, हमें धागे को तीन बार में ही निकालनी है। देखिए तीन बनाने के बाद तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन। देखिए तीन चैन बनाने के बाद फिर इसी में डालेंगे और देखिए एक दो तीन बार में धागे को हम निकाल लेंगे। देखिए हमारी छः डबल क्रोशिया बन गई है। तो तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद बीच में हम तीन चैन लेंगे, उसके बाद से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये जो हमारी चैन आ रही है तो हम इसके चैन में ही बनाएंगे, ऐसे उल्टी साइड नहीं बनाएंगे। देखिए यहाँ पे एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे और सेम हमने ये जो पैटर्न बनाई है इसी को आगे रिपीट करेंगे। देखिए एक ही चैन में डालकर छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चैन बनाएंगे। देखिए एक दो तीन, फिर तीन चैन बनाएंगे, फिर देखिए इसी चैन में डालकर तीन डबल क्रोशिया और बना लेंगे।
देखिए छः डबल क्रोशिया हमारी बन के आ गई। तो देखिए हम इसको काउंट नहीं करेंगे, एक दो ऐसी पैटर्न हमें चार बनानी है, तो हमने दो पैटर्न बना लिया है और दो पैटर्न और बनाएंगे। तो सेम इसी पैटर्न को हम रिपीट करेंगे। देखिए एक दो तीन चार, तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद से देखिए एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालकर सेम पैटर्न बनाएंगे। सेम इसी तरीके से हम बनाएंगे। तो चलिए मैं चार बना लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइस इस तरीके से मैंने चार पैटर्न बना लिए हैं। हम इसको काउंट नहीं करेंगे। एक दो तीन चार, चार पैटर्न बनाने के बाद देखिए यहाँ पे वन चैन बनाएंगे। एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे और छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। और हम तीन बार में ही धागे को निकालेंगे। देखिए इस तरीके से हम लास्ट तक इसी पैटर्न को बनाएंगे। इसी तरीके से हम निकालते जाएंगे तीन बार में धागे को। देखिए देखिए गाइस यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम वन चैन लेंगे। देखिए जिस तरीके से हमने यहाँ पे बनाया तीन डबल क्रोशिया वन चैन और तीन डबल क्रोशिया, उसके बाद से भी हम फोर्थ वाले पे इसी तरीके से बनाएंगे। देखिए एक दो तीन चार, चार पैटर्न बनाने के बाद तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, उसके बाद बीच में वन चैन लेंगे, फिर इसी चैन में डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे और धागे को हम तीन बार में ही निकालेंगे। देखिए छः डबल क्रोशिया हमने बना ली। तो जिस तरीके से यहाँ पे हमने वन चैन बनाया तो इधर भी हम वन चैन बनाएंगे।
वन चैन बनाने के बाद देखिए एक, दो, तीन तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालकर डबल क्रोशिया बनाएँगे। हम धागे को तीन बार में ही निकालेंगे, इसमें कुछ भी चेंज नहीं करना है। अब जिस तरीके से हमने ये वाली पैटर्न बनाई हुई है उसी तरीके से इसको हम रिपीट करेंगे। हम यहाँ पे तीन पैटर्न बनाएंगे। देखिए तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक, दो, तीन चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में डालेंगे एक, दो, तीन, तीन बार में धागे को निकाल लेंगे। देखिए छः डबल क्रोशिया हमारी बन के आ गई। तो जिस तरीके से हमने इसमें चार पैटर्न बनाए हुए हैं तो यहाँ पे हम तीन पैटर्न बनाएंगे। तो देखिए हमारी एक पैटर्न बन गई है। एक, दो, तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले में डालकर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद एक, दो, तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले में डालकर इस तरीके के पैटर्न बना लेंगे। तो तीन पैटर्न बनाएंगे तो हमारी एक बन गई है। तो चलिए मैं दो और पैटर्न बनाने के बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइस, यहाँ पे हमने बीच में वन चैन बनाई हुई थी। इसके बाद एक, दो, तीन पैटर्न हमने बना के रेडी कर लिया है। इसके बाद हम सेम इसको रिपीट करेंगे। देखिए यही वाला पैटर्न हम बनाएंगे। देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन पैटर्न हमने बना लिया। इसमें हमने तीन तीन चैन बीच में लिया है और इसमें हमने वन चैन लिया है। तो सेम इस, इसी तरीके से बनाएंगे हम। देखिए यहाँ पे वन चैन बनाएंगे। पैटर्न बनाने के बाद एक, दो, तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में हम डालेंगे और सिक्स डबल क्रोशिया बनाएंगे। और धागे को हम तीन बार में ही निकालेंगे। देखिए अब यहाँ पे हम बीच में वन चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में डालकर तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए छः डबल क्रोशिया हमारी बन के आ गई। तीन डबल क्रोशिया बना लिया, बीच में वन चैन, फिर तीन डबल क्रोशिया। उसके बाद हम एक चैन लेंगे। उसके बाद से देखिए एक, दो, तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालकर पैटर्न बनाएंगे। तो यहाँ पे हम चार पैटर्न बनाएंगे। सेम वही रिपीट करना है।
तीन डबल क्रोशिया बना लिया, उसके बाद तीन चैन बनाएंगे। और धागे को हम तीन बार में ही निकालेंगे। देखिए इसके बाद एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालकर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले में डालकर डबल क्रोशिया बनाएंगे। हम इसी तरीके से चार पैटर्न बनाएंगे। देखिए जैसे हमने यहाँ पे चार पैटर्न बनाई हुई है, एक दो तीन चार, और यहाँ पे हमने तीन बनाई हुई है। तो अब यहाँ पे हम चार बनाएंगे। चार बनाने के बाद फिर हम तीन बनाएंगे। तो यहाँ पे हम चार पैटर्न बना लेंगे। तो देखिए हमारी एक पैटर्न बन गई है और तीन पैटर्न हम और बना लेंगे। तो चलिए मैं चार पैटर्न और बनाने के बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइज हमने चार पैटर्न बना लिया। हम इसको काउंट नहीं करेंगे जहाँ पे हमने बीच में वन चैन बनाई हुई है। देखिए एक दो तीन चार, हमने चार बना लिया। चार बनाने के बाद बीच में वन चैन लेंगे, एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे और छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले हम तीन बनाएंगे। देखिए उसके बाद हम वन चैन बनाएंगे, फिर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। हम धागे को तीन बार में ही निकालेंगे। देखिए इस तरीके से। अब सेम इसी तरीके से हम तीन पैटर्न बनाएंगे। अब यहाँ पे देखिए वन चैन बनाएंगे, इसके बाद एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे और तीन पैटर्न बना लेंगे। एक ही चैन में डालकर छः डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। देखिए तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद तीन चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में डालकर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे।
देखिए इसके बाद एक दो तीन चैन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले चैन में डालेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद देखिए एक दो तीन स्किप करेंगे और फोर्थ वाले में डालकर डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए हम तीन पैटर्न बनाएंगे, हमारी एक बन गई है और दो और पैटर्न बना लेंगे। तो चलिए मैं दो बनाकर उसके बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइस यहाँ पे मैंने एक दो तीन, तीन पैटर्न हमने बना लिया है और तीन तीन चैन हमने स्किप किया है और फोर्थ वाले में डालकर बनाया हुआ है, जिस तरीके से हमने सारे पैटर्न को बनाया हुआ है। देखिए ये हमारी कॉर्नर बनकर आ जाएगी दोनों तरफ, ये हमारी शोल्डर है और ये गला बनकर आएगी। तो देखिए गले के ये शोल्डर वाले की साइड हमारी चौबीस चैन है, इधर दोनों तरफ बत्तीस बत्तीस चैन है और इधर भी चौबीस है, चौबीस बत्तीस बत्तीस यानी एक सौ बारह कुल मिलकर एक सौ बारह चैन में हमने बनाई हुई है। तब यहाँ पे देखिए हमने ये पैटर्न को सेट कर लिया है, तीन पैटर्न हमारी बनकर आई हुई है। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चैन हमारी बच रही है तो इसको हम स्किप करेंगे और यहाँ पे वन चैन बनाएंगे। और देखिए ये जो हमारी चैन आ रही है, जो हमने यहाँ पे हम वन चैन बनाएंगे और हम यहाँ पे हमारी तीन चैन आ रही है तो तीन चैन को स्किप कर देंगे। और देखिए ये वाली जो चैन आ रही है इसमें डालकर इस तरीके से हम निकाल लेंगे। देखिए ये हमारी गला बनकर आएगी। बाद में हम गले की फिनिशिंग करेंगे। तो अब नीचे का जो चोली है हम उसको बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हम इसमें डालेंगे, सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इसमें ज्वाइंट करने के बाद ये जो चैन आ रही है इसको हम नीचे से क्रोशिया डालेंगे और इस तरह से निकालकर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद एक दो, दो चैन बनाएंगे और देखिए इसको हम नीचे से डालेंगे और धागे को हम तीन बार में ही निकालेंगे इस तरीके से। इसके बाद से देखिए हम बीच में डालेंगे और तीन बार में ही हम धागे को निकालेंगे। देखिए एक दो तीन हमारी बन के आ गई। बीच में हम वन चैन बनाएंगे, फिर देखिए इसी चैन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। धागे को हम तीन बार में निकालेंगे और देखिए फिर इसको हम ऊपर से बनाएंगे, नीचे से धागे को निकालेंगे।
देखिए अब अगली वाली जो चैन आ रही है इसको हम इस तरीके से क्रोशिया डालेंगे और इस तरीके से निकाल कर बना लेंगे। देखिए इसको हम नीचे से क्रोशिया डालेंगे और धागे को हम तीन बार में ही निकालेंगे। तो देखिए हमारी छः डबल क्रोशिया बनकर आ गई, एक दो तीन इधर बन के आ गई, बीच में हमने वन चैन ले लिया, एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया इधर आ गई, तो छः डबल क्रोशिया बनकर आ गई। और एक चैन जो है ये वाली इसको हम स्किप करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे वन चैन लेंगे। उसके बाद देखिए ये वाली जो चैन हमारी आ रही है इसको देखिए हम ऊपर से ही लेंगे और इस तरीके से तीन बार में ही हम धागे को निकालेंगे और इस धागे को हम इसी में रहने देंगे। देखिए फिर हम बीच बीच वाली स्किप करेंगे और इसके आगे वाली में डालेंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे। तो देखिए एक दो तीन हमारी चैन आ गई है, इसको एक बार में हम निकाल लेंगे। इसके बाद देखिए एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे। देखिए जो हमारे बीच में चैन आ रही है इसमें डालेंगे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरीके से पैटर्न बन बनेगी। इसके बाद एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे। इसके बाद से देखिए ये वाली जो हमारी चैन आ रही है इसमें हम डालेंगे, इस चैन को हम इसी में रहने देंगे। उसके बाद से देखिए बीच वाला जो चैन है हम इसको स्किप करेंगे, इस वाले चैन को स्किप कर देंगे, उसके आगे वाले चैन को ले लेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए तीन बार में हम निकालेंगे, दो बार में, एक दो तीन। उसके बाद से देखिए यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया बनाई हुई है तो उसके आगे वाले चैन में डालेंगे, जो ये वाली हमारी चैन आ रही है इसमें डालेंगे इस तरीके से और देखिए इस तरीके से निकालेंगे और धागे को हम इसी में रहने देंगे। फिर देखिए ये बीच वाली चैन है डबल क्रोशिया, इसको स्किप करेंगे और उसके आगे वाले चैन में डालेंगे। उसके बाद देखिए इस तरीके से हम निकाल लेंगे।
देखिए एक दो तीन चार पाँच, देखिए हमारी पाँच आ रही है। एक तो हमारी पहले से इसकी थी और दो डबल क्रोशिया इधर बनाया, दो डबल क्रोशिया हमने इधर बनाया, तो हमारी चार बन के आ गई है। तो देखिए इसको एक साथ हम निकाल लेंगे। उसके बाद एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे और देखिए ये जो हमारी चैन आ रही है बीच वाली, इसमें डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए ये वाली जो हमारी आगे वाली चैन आ रही है इसमें डालकर ऊपर से ही हम डालेंगे। देखिए इस तरीके से चैन लेंगे और इस तरीके से क्रोशिया डालकर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक चैन हमारी आ गई, एक चैन इसकी है, दो, और देखिए बीच वाली स्किप कर देंगे, आगे वाली चैन में डालेंगे। देखिए फिर उसके बाद से देखिए आगे वाली चैन में हम डालेंगे। देखिए ये वाली हमारी पैटर्न आ गई, तो बीच में हम स्किप कर देंगे, आगे वाली चैन में डालेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, देखिए हमारी पाँच आ गई। इसको एक बार में हम निकाल लेंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए इसमें डालकर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे जो हमारी बीच की चैन आ रही है। फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए फिर आगे वाली जो चैन आ रही है इसमें हम डालेंगे और सेम उसी तरीके से बना लेंगे। बीच का स्किप करेंगे और इस धागे को हम नहीं निकालेंगे। फिर देखिए आगे वाले चैन में डालेंगे, फिर देखिए बीच में स्किप करेंगे, उसके आगे वाले में डालेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच हमारी आ गई है, एक बार में निकाल लेंगे। तीन चैन बनाएंगे। उसके बाद देखिए इसमें हम डालेंगे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद तीन चैन बनाएंगे। फिर देखिए आगे वाली चैन में हम डालेंगे, देखिए दो, फिर बीच का स्किप कर देंगे ये वाली, फिर आगे वाली डालेंगे।
देखिए यहाँ पे हमारी तीन बनकर आएगी। ये इस तरीके से हमारी पैटर्न बन के आती है गाइज, बहुत प्यारी पैटर्न लगती है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जब आप बनाने लगेंगी तो आपको समझ में आने लगेगी, या कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो देखिए यहाँ पे जैसे हमारी कॉर्नर है उसी तरीके से यहाँ पे हमारी कॉर्नर बन के आ गई है। तो बीच में हमने यहाँ पे वन चैन बनाई हुई थी। तो देखिए इस एक दो तीन, यहाँ पे हमारी तीन धागे हैं तो उसको हम एक साथ निकाल लेंगे। उसके बाद वन चैन बनाएंगे। उसके बाद से देखिए यहाँ पे ये वाली चैन हम स्किप कर देंगे, आगे वाली सेकेंड वाली में बीच वाली चैन में हम डालेंगे और इस तरीके से डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए फिर आगे वाली में डालेंगे, धागे को तीन बार में ही हम निकालेंगे। उसके बाद देखिए बीच में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए एक दो तीन हमारी आ गई और देखिए फर्स्ट वाली चैन हमने स्किप कर दी है। उसके बाद वन चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में डालकर एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। उसके बाद देखिए आगे वाली चैन में हम डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए फिर उसके आगे वाले चैन में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरीके से बनकर आ, आ जाएगी और इसी तरीके से इस राउंड को, पूरे राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे। जहाँ पे हमारी कॉर्नर बन के आ रही है तो हम इस तरीके से बनाएंगे और जहाँ पे हमारी पैटर्न है तो हम पैटर्न को बनाएंगे। देखिए गाइज ये हमारी कॉर्नर है तो हमने ये बना लिया। उसके बाद से देखिए क्या करेंगे, वन चैन बनाएंगे। उसके बाद से देखिए ये जो हमारी चैन आ रही है तो फर्स्ट वाले चैन में हम डालेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हम धागे को नहीं निकालेंगे। फिर देखिए बीच वाला स्किप करेंगे और उसके आगे वाले में डालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक दो तीन हमारी आ गई है, तीन को ही हम निकाल लेंगे क्योंकि ये हमारी कॉर्नर है। कॉर्नर के पास जो है हम तीन को ही निकालेंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे डालेंगे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चैन बनाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे डालेंगे फर्स्ट वाले चैन में और तीन बार में ही धागे को दो बार में हम यहाँ पे निकालेंगे और तीसरी बार में एक साथ निकाल लेंगे। देखिए दो, फिर बीच वाला स्किप करेंगे, और आगे वाले में डालकर बना लेंगे। धागे को हम नहीं निकालेंगे। देखिए फिर आगे वाले चैन में हम डालेंगे। फिर देखिए बीच वाला चैन स्किप करेंगे और उसके आगे वाले चैन में डालेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच हमारी चैन आ गई है। इसको एक साथ हम निकाल लेंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए जो हमारी चैन बन के आ रही है बीच में हमने तीन चैन बनाती हुई है फर्स्ट राउंड में, उसी में डालकर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे। उसके बाद से देखिए आगे वाले चैन में हम डालेंगे, धागे को हम नहीं निकालेंगे, बीच वाला स्किप करेंगे, उसके आगे वाले चैन में डालेंगे। देखिए तीन आ गई हमारी। फिर देखिए आगे वाले चैन में डालेंगे। उसके बाद देखिए बीच का चैन स्किप करेंगे, फिर आगे वाले में डालेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, हमारी पांच चैन आ गई तो पांचों को एक साथ निकाल लेंगे। एक दो तीन चैन बनाएंगे। फिर देखिए इसमें सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन। फिर देखिए यहाँ पे हमारी कॉर्नर बन के आ रही है तो यहाँ पे हम तीन को एक साथ निकाल लेंगे। फर्स्ट वाले चैन में डालेंगे दो, फिर देखिए बीच का स्किप करेंगे, उसके आगे वाले में डालेंगे। देखिए एक दो तीन, तीन को हम एक साथ निकाल लेंगे, वन चैन बनाएंगे। उसके बाद देखिए आगे वाले चैन हम स्किप करेंगे, उसके आगे वाले चैन में डालकर ये हमारी कॉर्नर है गाइस, इसमें हम डबल क्रोशिया बना लेंगे, लेकिन धागे को हम तीन बार में ही निकालेंगे। देखिए फिर आगे वाला बीच वाला चैन हम स्किप, ये फर्स्ट वाला चैन हमने स्किप कर दिया, आगे वाले चैन को स्किप नहीं करेंगे, इसको बनाना है तो डबल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद देखिए बीच में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद बीच में वन चैन, फिर इसी में डालेंगे और एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। फिर आगे वाले चैन में डालेंगे डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर उसके आगे वाले चैन में भी डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए दोनों तरफ का हमें एक एक चैन स्किप करनी है और बीच वाले चैन को हमें बना लेनी है। तो बीच में हम बनाएंगे एक एक चैन, तो हमारी तीन डबल क्रोशिया इधर आ जाएगी, तीन डबल क्रोशिया इधर आ जाएगी, बीच में हमें वन चैन लेनी है। देखिए इस तरीके से बनकर आएगी और इस राउंड को हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पे वन चैन बनाएंगे, फिर देखिए इसके आगे वाले चैन में हम डालेंगे, धागे को नहीं निकालेंगे। देखिए यहाँ पे ये हमारी पैटर्न आ रही है। तो देखिए तीनों को हम एक साथ निकाल लेंगे, फिर तीन चैन बनाएंगे, फिर इसमें डालेंगे सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चैन, फिर उसके बाद से अपना पैटर्न बनाएंगे। तो गाइज इसको इसी को इस तरीके से रिपीट करनी है। तो यहाँ तक हम रिपीट कर लेंगे और इसको इसी तरीके से बनानी है। देखिए हमारी इस तरीके से पैटर्न बनकर आ जाएगी, ये हमारी कॉर्नर बन के आ जाएगी और यहाँ पे हमारी दोनों बन के आ जाएगी। अब बीच में हमें पैटर्न बनानी है। देखिए एक दो और तीन, तीन कॉर्नर हमने बना लिया है और इस तरीके से इस राउंड को हम कंप्लीट करेंगे इसी तरीके से इस पैटर्न को बनाते हुए यहाँ तक। और ये हमारी फोर्थ वाली कॉर्नर है। तो देखिए यहाँ पे हमने अपनी कॉर्नर बना लिया है डबल क्रोशिया बनाकर और यहाँ पे एक पैटर्न बना लिया है। थ्री चैन, चैन बनाने के बाद फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए ये फर्स्ट वाली जो चैन है इसमें हम डालेंगे इस तरीके से। देखिए देखिए फर्स्ट वाले में डालेंगे और हम चैन को निकालेंगे नहीं, इसी में रहने देंगे। और देखिए बीच वाले चैन को स्किप करेंगे, उसके आगे वाले चैन में डालेंगे। फिर देखिए उसके आगे वाले जो हमारी ये पैटर्न आ रही है, तो इस पैटर्न में भी हमने तीन डबल क्रोशिया बनाई हुई थी। तो ये फर्स्ट वाले चैन में हम डालेंगे और इस तरीके से निकाल देंगे। इसके बाद देखिए बीच वाला स्किप करेंगे, उसके आगे वाले चैन में डालेंगे।
देखिए एक दो तीन चार पाँच, हमारे पाँच धागे आ गए तो एक साथ हम निकाल लेंगे इसको। फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए ये जो हमारी चैन आ रही है इसमें डालकर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए ये वाली हमारी पैटर्न आ रही है, इसमें डालेंगे एक, देखिए बीच वाली स्किप करेंगे, उसके आगे वाली चैन में डालेंगे। फिर देखिए इसके आगे वाली जो पैटर्न आ रही है इसमें हम डालेंगे फर्स्ट वाले चैन में, फिर बीच वाली चैन स्किप करेंगे, आगे वाली चैन में डालेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच हमारी चैन आ गई है, इसको एक साथ हम निकाल लेंगे। तीन चैन बनाएंगे, देखिए बीच में डालेंगे, फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर इसी तरीके से हम बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो चलिए ये हमारी कॉर्नर आ रही है तो मैं यहाँ तक आपको बना के उसके बाद आपको दिखाती हूँ। चलिए मैं इसको कंप्लीट करके, ये हमारी कॉर्नर है, कॉर्नर के पास से यहाँ से मैं कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइस हमारी ये वाली पैटर्न बन, बन गई है।
इसके बाद से यहाँ पे हमारी कॉर्नर बन के आएगी। तो ये हमारी तीन बच गए हैं, तो तीनों को हम पैटर्न ही बनाएंगे। यहाँ पे सिर्फ हमारी कॉर्नर के पास जो बनकर आएगी वहाँ पे एक ही पत्ती बनकर आएगी। तो देखिए बीच वाला स्किप करेंगे, आगे वाले में हमने बना लिया, बीच वाला स्किप करेंगे और उसके आगे वाले में डालकर बना लेंगे। तो देखिए तीन आ, आ रहे हैं तो तीनों को एक साथ हम निकाल लेंगे, वन चैन लेंगे। उसके बाद से देखिए हमारी जो कॉर्नर आ रही है तो इसको हम स्किप कर देंगे, आगे वाले सेकेंड वाले में डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए फिर बीच में हम डालेंगे, देखिए एक दो तीन हमारी बन गई। फिर बीच में वन चैन लेंगे, फिर देखिए इसी चैन में डालकर एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद आगे वाले चैन में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर उसके आगे वाले में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए हमारी तीन इधर बन के आ गई और तीन इधर बन के आ गई। इसके बाद वन चैन लेंगे, फिर देखिए ये वाली चैन हमारी स्किप हो जाएगी, फिर उसके आगे वाली चैन में डालेंगे जो हमारी ये पैटर्न आ रही है, इसको हम निकालेंगे नहीं। फिर देखिए इसको स्किप कर देंगे, आगे वाली में डालकर तीनों को एक साथ निकाल देंगे।
और तीन चैन बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर अपने पैटर्न को बनाएंगे। इसी तरीके से इस राउंड को हम कंप्लीट करेंगे। तो मैं यहाँ तक कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ।
देखिए गाइस, इस राउंड को भी मैंने बना लिया और यहाँ पे देखिए हमारी तीन है, तीन को हम एक साथ निकालेंगे क्योंकि हमारी एक ही पत्ती बन के आएगी कॉर्नर के साइड में दोनों तरफ।
देखिए इसको हमने निकाल लिया। उसके बाद वन चैन बनाएंगे और देखिए जो हमारी चैन आ रही है इसमें डालेंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे। उसके बाद आगे वाली चैन में डालेंगे और इस तरीके से हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमारी इस तरीके से ज्वाइंट हो जाएगी। उसके बाद से देखिए फिर ये वाली चैन तो हमारी स्किप हो जाएगी और देखिए ये वाली जो चैन आ रही है इसमें हम डालेंगे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इस तरीके से। फिर एक दो चैन बनाएंगे, फिर देखिए आगे वाली चैन में डालेंगे। डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए एक दो बन गई हमारी, फिर बीच में डालेंगे। तो देखिए तीन डबल क्रोशिया हमारी बन गई, बीच में वन चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में डालेंगे, फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर आगे वाले चैन में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर देखिए आगे वाले चैन में डालेंगे, डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए छः डबल क्रोशिया हमारी बन के आ गई, एक दो तीन, अब बीच में वन चैन बना लिया, एक दो तीन, और देखिए लास्ट वाला जो चैन है इसको हम स्किप कर देंगे, फिर वन चैन बनाएंगे। ये हमारी थर्ड राउंड है। देखिए एक राउंड हमने बना लिया, ये दूसरी राउंड बना रहे थे, ये हमारी तीसरी राउंड है यानी थर्ड राउंड है। तो वन चैन बनाने के बाद ये देखिए जो हमारी चैन आ रही है इसमें हम डालेंगे, देखिए आगे वाली चैन में डालेंगे। ये जो हमारी पैटर्न बनी हुई है डबल क्रोशिया बनाएंगे। जिस तरीके से हमने यहाँ पे छः डबल क्रोशिया बनाई हुई थी तो सेम इसी को हम यहाँ पे रिपीट करेंगे और हमारी एक एक पैटर्न दोनों तरफ बढ़ती चली जाएगी तो हमारी चौड़ाई भी बढ़ेगी और लंबाई भी बढ़ती चली जाएगी। तो देखिए इसमें हम डालेंगे दो।
तीन। देखिए तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और देखिए फिर इसी चैन में डालकर एक, दो, तीन। देखिए हमने छः डबल क्रोशिया बना लिया, तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन बना लिया, फिर तीन डबल क्रोशिया बना लिया। उसके बाद से देखिए जो हमने बीच में चैन बनाई हुई थी इसमें हमने सिंगल क्रोशिया बनाई हुई है, तो इसमें हम डालेंगे और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इस तरीके से। उसके बाद से देखिए ये दोनों तरफ से हमारी यहाँ पे पत्ती बनकर आ रही हैं, देखिए ऐसे। तो इसमें हम डालेंगे देखिए इस वाले चैन में और छः डबल क्रोशिया बनाएंगे जिस तरीके से हमने यहाँ पे बनाई हुई है। देखिए दो, ये बनाते समय थोड़ा सा हम लूज रखेंगे। देखिए तीन डबल क्रोशिया बन गई, फिर तीन चैन बनाएंगे और देखिए फिर इसी चैन में डालकर तीन डबल क्रोशिया और बना लेंगे, हमारी छः डबल क्रोशिया बनकर आ जाएगी। तो इसी तरीके से हम पैटर्न को बनाते जाएंगे। देखिए उसके बाद देखिए जो आगे वाली सिंगल क्रोशिया आ रही है, जो हमने चैन में डालकर सिंगल क्रोशिया बनाई हुई है, इसमें डालेंगे सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद से देखिए जो आगे पैटर्न आ रही है इसमें हम डालेंगे और छः डबल क्रोशिया बना लेंगे। बीच में हम तीन तीन चैन बनाते जाएंगे। तो देखिए इस राउंड को हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। चलिए मैं यहाँ कॉर्नर तक कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद आपको बताती हूँ।
Part 2 की लिंक कमेंट सेक्शन में है।